से और उठवा लूँगी वहीं से। हमें हाँ, हाँ, raja bhaiya से उठवा लेंगे।
आपको उठवाने की बात कर रहे हैं। हम्म।
और तब तो और गुस्सा आ गया, मैं raja bhaiya से उठवा लेंगी और तो आप raja bhaiya को भी बुला के लेके आइए और आप भी आइए सामने, हम भी देखते हैं कि पत्नी पतरी में खाई और छेद कर दी। इसी के लोग बोलते हैं कि जिसी पत्तल में खाओ उसको छेद नहीं करना चाहिए। तो ये औरत एकदम नागिन निकल गई। वो चीज़ ये एहसास हुआ, इसीलिए शायद बड़े लोग छोटे लोग का सपोर्ट नहीं करते हैं। मेन बात यही है, कितना वो रोते रहे, हाथ जोड़ते रहे, मेरा सपोर्ट करो, मेरा सपोर्ट करो, इसीलिए कोई सपोर्ट नहीं करता। और हम दर्द समझते हैं, क्यों समझते हैं, हम भी एक गरीब परिवार से हैं और हम भी एक, अ, बहुत गिरे हुए से उठे हैं, बहुत बड़े नहीं हैं हम। जिस, जिस तरह से उठे हैं, जिस परेशानी से मेरे मम्मी पापा झेले हैं और मेरी शादी किए हैं, मुझे पता है। तो शायद ये दर्द मैं कभी भूलना नहीं चाहती हूँ।
vandana dubey को एक बार प्रधान से धमकी मिलती है, अब vandana dubey को इस बार raja bhaiya के नाम से धमकी मिली है।
तो ये किस उन दूसरे से मतलब कॉन्फ्रेंस थी, किसी को लाइन पे ली थी, उनसे धमकी दिलवाई।
हम्म, हम्म।
वो धमकी दी कि मैं raja bhaiya के कोठी से बोल रही हूँ, आप फोन बात करवाएं आप और उठवा लूँगी वहीं से। हमें हाँ, हाँ, raja bhaiya से उठवा लेंगे।
आपको उठवाने की बात कर रहे हैं। हम्म।
और तब तो और गुस्सा आ गया, मैं raja bhaiya से उठवा लेंगी और तो आप raja bhaiya को भी बुला के लेके आइए और आप भी आइए सामने, हम भी देखते हैं कि किस में कमी है। और raja bhaiya भी देखेंगे ना, कमी पहले देखेंगे, बात पूछेंगे, तब ना हमको उठा के लेके जाएंगे raja bhaiya. और इतना बड़ा नाम है, सम्मानित व्यक्ति को ये बदनाम कर रही हैं, ये बदनाम किया जा रहा है, उनके नाम पे ये कलंक है, बदनाम कर रही हैं raja bhaiya को। तो हम तो खूब बोले जो भी मेरे मन में आया, और मैं उनसे बोली आप आवाज़ रिकॉर्ड करिए, सोशल मीडिया पे डालिए, और जो भी मैं बोल रही हूँ, मेरे गुस्से में जो भी था मैं बोली, वो भी रिकॉर्ड की, मैं भी रिकॉर्ड की हूँ।
हम्म,
और ये अपना मतलब वो अपना जो समझी वो बोली, मैं जो समझी वो बोली। जी।
तो आगे क्या एक्शन लेने वाले? आपके यहाँ चोरी वोरी होती है, आप एफआईआर नहीं करवाती हैं?
ये कोई बात नहीं थी। मैं सोची कि एक छोटी मोटी बात पे अगर हम कुछ ऐसा कदम उठाते हैं तो लोग क्या सोचेंगे। मैं, मुझे शर्म आ रही थी, तो मैं ओ, मतलब ओहम एक होता है, जैसे मैं, अ, मतलब उसमें पड़ गई कि, अ, इतनी पब्लिक हमारे पास आती है, तो अगर हम ऐसा काम करेंगे, ऐसा काम करेंगे तो क्या होगा। इसीलिए मैं ऐसा कदम नहीं उठाई। कदम क्यों उठाई, गुस्से में आके मैं तब खोली। मैं बोली अब मैं भी खोलती हूँ, सच्चाई आपका क्या है वो भी मैं जनता के सामने रखती हूँ, कितनी आप ईमानदार हो।
आप एक कॉपीराइट की वजह से किसी का इज्जत पे आप खेल खेल गई। आप हमारी पत्नी पतरी में खाई और छेद कर दी। इसी के लोग बोलते हैं कि जिसी पत्तल में खाओ उसको छेद नहीं करना चाहिए। तो ये औरत एकदम नागिन निकल गई।
ऐसे तो आपका हौसला टूट जाएगा, आप इतनी अच्छाइयाँ कर रही हैं, आपके साथ गलत हो रहा है, क्या लगता है कि हौसला टूट जाएगा?
हौसला टूटने की ही वजह से मैं फ़ोन की थी कि हो ऐसा कि हम पूरा पूरा दिन बिना खाए हुए यहाँ बैठ के चिल्लाते हैं सबके साथ, सबका सपोर्ट करते हैं, कितने लोग से बात करते हैं फ़ोन में, अपना गाना रिकॉर्ड करना, दूसरे के गाना दूसरे के चैनल पे मेरा जाता है, गाना बिकता है, हम कितना परेशान रहते हैं, फिर भी हम लोगों का सपोर्ट करते हैं। मुझे ये वो चीज़ ये एहसास हुआ, इसीलिए शायद बड़े लोग छोटे लोग का सपोर्ट नहीं करते हैं। मेन बात यही है।
ये असली एक वजह जो दर्द अब अब दर्द सामने निकल के आ रहा है vandana dubey का।
बिल्कुल बिल्कुल। मेन चीज़ है, इसीलिए बड़े लोग छोटे लोग पे ध्यान नहीं देते हैं। कितना वो रोते रहे, हाथ जोड़ते रहे, मेरा सपोर्ट करो, मेरा सपोर्ट करो, इसीलिए कोई सपोर्ट नहीं करता। और हम दर्द समझते हैं, क्यों समझते हैं, हम भी एक गरीब परिवार से हैं और हम भी एक बहुत गिरे हुए से उठे हैं, बहुत बड़े नहीं हैं हम। जिस जिस तरह से उठे हैं, जिस परेशानी से मेरे मम्मी पापा झेले हैं और मेरी शादी किए हैं, मुझे पता है। तो शायद ये दर्द मैं कभी भूलना नहीं चाहती हूँ और किसी का दर्द ये सुनना सहना भी नहीं चाहती हूँ, इसीलिए मैं सबका सपोर्ट करती हूँ।
अब आपने भी कहा था मैं भी एफआईआर कराऊंगी, उन्होंने कहा था कि मैं भी एफआईआर, क्या बातचीत हुई थी एफआईआर के मामले में?
हाँ, मैं बोली मैं बोली थाने में आओ, एफआईआर करवाओ, और अगर आपके साथ अन्याय हुआ है तो आप एफआईआर करवाओ ना, और अब हम भी
हाँ।
वो बोली नहीं मैं नहीं आऊँगी।
करवाएंगे। तो बोली वो नहीं मैं नहीं आऊँगी, आप करवाइए।
हम्म।
हाँ, बोली मैं नहीं एफआईआर मैं क्यों करवाऊँ, मुझे जो कहना था मैं कह दी और मैं एफआईआर नहीं करवाऊँगी।
हम्म। एफआईआर नहीं करवाएंगी,
लेके गई
जी नहीं।
ऐसे बदनाम करेंगी।
हैं तो हाँ, सिर्फ बदनाम करेंगी।
हम्म, मैं बोली भी थी।
ले- उन उनको पता है ना उनकी गलती है, वो पकड़ी जाएंगी, इसलिए
हम्म।
हम्म, नहीं आएंगी थाने।
नहीं आएंगी थाने में।